नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live nation7 में आपका स्वागत है। मैं shadab mallick, मैं बैठा हूं अभी Anand Reasoning में, जो Patna के मुसल्लहपुर हाट में है। और हमारे दो तरफ जो ये शिक्षक बैठे हैं, ये लोग एक तरफ जो हमारे दाहिने बैठे हैं वो हैं राज सर, और जो बाएं बैठे हैं ये हैं गुलशन सर। gmade coaching अब आनंद सर के साथ मिलकर Patna आ गया है, जो कि कोटा में और ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए कई जगहों से पहले से चल रहा था, मगर अब ग्राउंड पर ये लोग भी उतर गए हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे राज सर से। सर, live nation7 में आपका स्वागत है।
Thank you. Live nation दर्शकों को मेरा हार्दिक अभिनंदन है लाइव नेशन शो देखने के लिए। और मैं सभी से आ, कहना चाहूँगा आप हमारे साथ जुड़िए और ये लाइव शो देखिए। और हम लोग पहली बार Patna में लोको पायलट एंड टेक्नीशियन का पहली बार ऑफलाइन हमारा जो कोचिंग सेंटर है वो ओपन हो चुका है। तो मैं सभी से बोलना चाहूँगा कि सभी लोग एक बार हमारा जो चैनल है वो विजिट करें। और हम लोग सिर्फ A L P and loco pilot पढ़ाते हैं, इसके अलावा कोई और हम
क्या सोचकर आप Patna आए? आप लोग कोटा में आपका क्लास आप लोग चल रहा है, जैसा कि पता चला कि प्रयागराज में भी आप लोग करा रहे हैं, इटावा में भी चल रहा है, तो अब Patna की तरफ रुख करने का क्या कारण?
हाँ। बच्चों की डिमांड पे हम लोगों ने एक्चुअली हमारा ऑनलाइन ही चलता था, हर जगह पे हमारा ऑनलाइन है, लेकिन बच्चों की डिमांड के ऊपर सर सभी बच्चों ने हमें रिक्वेस्ट किया कि हमारे ऑफलाइन भी पढ़ना है और आपका सेंटर ऑफलाइन भी होना चाहिए। और Railway के लिए सबसे बड़ा अगर Patna है तो हमने Patna आने का इस
गुलशन सर भी हमारे साथ हैं। गुलशन सर, आप ये बताएं कि किस तरह से आप लोग पढ़ाने का आप लोगों ने प्लान किया है और लोको पायलट को ही फोकस क्यों किया गया है?
बहुत बहुत नमस्कार पहले सभी दर्शकों को मेरा। देखिए सर, इसमें बात ऐसी है कि हमने ये देखा, हम जब ऑनलाइन पढ़ा रहे थे तो उस समय पर जैसे कमेंट में मान लो हमारे पास 500 बच्चा लाइव है तो लगभग लगभग 200 से 250 बच्चा जो है वो Patna में मौजूद है। और यहाँ पर सबसे बड़ा जो कमी हमने देखा वो देखा कि मटेरियल की बहुत कमी है, यहाँ कंटेंट की बहुत कमी है। तो हमारा पूरा फोकस, हमारी पूरी टीम का फोकस इस बात पर रहता है कि हम नए और अपडेटेड मटेरियल के साथ में बच्चों का सिलेक्शन करवाते हैं। 2018 वाली वैकेंसी में हमने बहुत सारे सिलेक्शंस दिए हैं, बहुत सारे सिलेक्शंस अभी इस समय पर हैं। जैसे हम लोको पायलट जो है इसीलिए शुरू से चूज़ किया है कि हमारी जो टीम है उसमें बेसिकली लोको पायलट के लिए ही सारी टीम है। जैसे रामबीर सर की अगर बात करें तो उनका टेक्निकल ट्रेडेड पर बहुत ज़्यादा कमांड है। मैं अपनी बात करूं तो मैं मैथ पढ़ाता हूं और बच्चे ने एक साल के अंदर जो प्यार हमें दिया है, हम उसके लिए बहुत ही कृतज्ञ हैं बच्चों के लिए। और Patna में आने का सबसे बड़ा रीज़न हमारा यही है कि बच्चे का आजकल क्या है ना सर कि जैसे ऑनलाइन ज़्यादा चल रहा है, लेकिन बहुत सारे बच्चे जो होते हैं बेसिक होते हैं, जिनको क्या है कि ज़्यादा समझ में नहीं आता है ऑनलाइन में, उनको क्या है टीचर सामने अगर मिल जाए तो उन्हें बेहतर समझ में आता है। तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना ऑनलाइन के साथ साथ बच्चों की ऑफलाइन में भी मदद की जाए। और ये ध्यान में रखते हुए हमने Patna का चुनाव इस वजह से किया कि Patna में अधिकतम बच्चा जो है वो Railway की ही तैयारी करता है, तो हमें यहाँ एक बड़े पैमाने पर उन बच्चों को पढ़ाने का मौका मिलेगा जिनको वास्तव में हमारी ज़रूरत है।
तो आनंद सर का जो ये रीजनिंग है उससे आपको जुड़कर अब क्या क्या लग रहा है कि यहाँ पर आपके पास स्टूडेंट आएंगे और आप लोग वो सब कुछ दे पाएंगे जो एक स्टूडेंट को चाहिए होगा लोको पायलट बनने के लिए?
बिल्कुल सर, बिल्कुल दे पाएंगे। आनंद सर के साथ में जुड़ के हम लोगों को बहुत अच्छा लगा। आनंद सर यहाँ पे Patna में रीजनिंग की जो है वो पढ़ा क्लासेस लेते थे और हमको रीजनिंग की अध्यापक की बहुत आवश्यकता थी। तो रीजनिंग में हमें ऐसा लगा Patna में सबसे ज़्यादा नाम अगर किसी अध्यापक का है तो वह आनंद सर। तो हमने आनंद सर का चुनाव किया। अब हमारी टीम जो है वो बहुत मजबूत हो चुकी है और उसको ध्यान में रखते हुए हम आनंद सर के साथ में जुड़े हैं और अब हम लोग जो है धमाल करने वाले हैं सर। बहुत मेहनत करेंगे बच्चों के साथ। हमारा बिल्कुल भी ये बिल्कुल भी ये बिल्कुल मानना नहीं है कि हमें यहाँ पर हवा हवाई करनी है। हम ग्राउंड लेवल पे पढ़ाते हैं बच्चों को, पढ़ाने के अलावा और हम कुछ करते ही नहीं हैं। हमारा पूरा ध्येय रहता है बच्चों के साथ मेहनत करके उनको पढ़ाने का। साहिल है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी सर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Thank you.
तो इस तरह से अब आनंद सर के साथ जुड़ गए हैं gmade के लोग भी, gmade की टीम भी, और अब Patna के मुसल्लहपुर इलाके में जो कोचिंग संस्थान है वो लोको पायलट बनाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अब देखना है कि जो अभ्यर्थी यहाँ आते हैं उसमें से कितने लोग ट्रेन की उस इंजन में बैठते हैं बतौर ड्राइवर, बतौर लोको पायलट। अब ये समय तय करेगा। तब तक आप बने रहें हमारे साथ, देखते रहें हमारा वीडियो। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ ही साथ चैनल पर हमें फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।